कोविड-19 प्रोटोकॉल के तहत अयोध्या में होने वाले चौथे दीपोत्सव के आयोजन में कई कार्यक्रमों को स्थगित करते हुए बदलाव किया गया था। 12 नवंबर को अब अयोध्या के आसपास ग्रामीण क्षेत्रों को भी इस दीपोत्सव से जोड़ा जाएगा। इसके लिए ग्रामीण क्षेत्रों के सभी धार्मिक स्थलों पर साज सज्जा के साथ 12 नवंबर को दीप जलाए जाने का आयोजन किया जाएगा। तो वहीं 13 नवंबर को रामायण के प्रसंगों पर तैयार किए गए जो झांकियाँ हैं उनकी शोभा यात्रा निकाली जाएगी। इसके बाद भगवान श्री राम, माता सीता और लक्ष्मण के साथ विमान से अयोध्या वो पहुंचेंगे, जहां उनका स्वागत कर राज्याभिषेक का कार्यक्रम आयोजित होगा। वहीं 14 नवंबर को मुख्य दीपावली के तौर तौर पर और इस दौरान अयोध्या नगरी को सजाया जाएगा और अयोध्या में भव्य दिव्य दीपोत्सव होगा।
अयोध्या में चौथे दीपोत्सव की तैयारी है। हम इस वक्त रामकथा पार्क में हैं, जहां भगवान श्री राम का राज्याभिषेक होगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्वयं भगवान श्री राम का राज तिलक करेंगे। देखिए, हम आपको तस्वीरें दिखाएं किस तरह से पूरी तैयारी की जा रही है। राजमहल की तरह इसको सजाया और संवारा जा रहा है, लेकिन इस पूरे आयोजन को कोविड-19 के तहत ध्यान को रखते हुए किया जा रहा है। सो पूरी तरह जो भी यहाँ पे आगंतुक होंगे वो सोशल डिस्टेंस के साथ होंगे। देखो, हम आपको तस्वीरों में दिखा रहे हैं किस तरह से यहाँ कुर्सियाँ लगाई गई हैं कि सोशल डिस्टेंस के साथ यहाँ पर लोग बैठेंगे और वही यहाँ पर आ पर सकेंगे जो जिन्हें आमंत्रित किया गया होगा वो बाकी अन्य दर्शकों को यहाँ पर आने की अनुमति नहीं दी गई। लेकिन जिस प्रकार से पूरा ये आयोजन है, कहीं ना कहीं कोविड को ध्यान में रखते हुए पूरा आयोजन किया जाएगा और आज पूरी तरह अयोध्या को सजाया संवारा जा रहा है। इसके साथ ही जो है रामकथा पार्क को देखिए किस प्रकार से इस पूरे मंच को तैयार किया जा रहा है, जहां भगवान श्री राम का राज्याभिषेक होगा। और वहीं फूल मालाओं से इस पूरी तरह इसको पूरी तरह सुसज्जित किया जाएगा। इसके लिए बड़ी संख्या में फूलों को भी मंगाया गया है। तो कहीं ना कहीं आज जो दीपोत्सव है इस वर्ष का, उस दीपोत्सव को भव्य रूप में मनाए जाने की जो पूरी तैयारी है कहीं ना कहीं अब अंतिम चरण में है। और तेरह तारीख को उत्तर प्रदेश के महामहिम राज्यपाल आनंदीबेन और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ यहाँ पहुँचेंगे। अयोध्या से सत्यप्रकाश, R9tv.